हेलो क्लास फिफ्थ, जय माँ सरस्वती स्टूडेंट। सो स्टूडेंट, आज हम अपना चैप्टर नंबर थर्ड स्टार्ट कर रहे हैं, square and square roots. Okay, तो सबसे पहले होता है कि स्क्वायर होता क्या है। तो स्क्वायर क्या है? A square of a number is that number reset to the power of two. जब हम किसी नंबर की पावर क्या करते हैं, टू करते हैं, तो वो उसका क्या हो जाता है, जो हमारा रिजल्ट फाइंड होता है वो होता है उसका क्या, स्क्वायर। ओके, तो और क्या होता है, when we multiply a number itself then the result will get the in the square of the number multiplied. तो क्या होता है, जब हम किसी नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करते हैं तो जो हमें, जो हमें रिजल्ट फाइंड होता है तो वो क्या होता है, उसका स्क्वायर होता है। जैसे टू इंटू टू करके हमें फोर मिलता है, या टू की पावर टू करने के पर, करने पर हमें क्या मिलता है, फोर मिलता है। तो क्या टू का स्क्वायर क्या है हमारा, फोर है। ओके, ऐसी थ्री का है। तो एंड नेक्स्ट है हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर। तो परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है, a number is said to be perfect square if it is a square of any natural number. तो परफेक्ट स्क्वायर वो होता है जो किसी नेचुरल नंबर का स्क्वायर हो। और नेचुरल नंबर्स हमारे क्या होते हैं, one two three four five six seven eight nine. Okay, so अब और इसमें एक चीज़ और होती है, देखो टू की पावर टू है लेकिन थ्री की पावर टू है, तो लेकिन स्क्वायर जब होता है तो उसमें पावर कितनी करते हैं हम, ओनली टू करते हैं, चाहे सिक्स की पावर टू कर रहे हैं या टू की पावर टू कर रहे हैं। ओके, आगे है square root. तो स्क्वायर हमने पढ़ लिया, तो अब square root क्या होता है, तो square root होता है The square root of a number is that factor of the number which when multiplied by itself will give the number. तो क्या होता है, जब हम किसी नंबर को अब खुद से ही मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या मिलता है, स्क्वायर मिलता है, तो स्क्वायर मिलता है उसका। तो जब वो उस नंबर का फैक्टर हम करते हैं और जो हमारे टू नंबर्स आते हैं, मतलब जिन जिन दो को हम मल्टीप्लाई करते हैं वही हमारे क्या होता है, उसके square root होते हैं। ओके, जैसे जैसे यहाँ पे देखो five into five is equal to twenty five and eight and eight eight and eight is equal to sixty four. तो इसमें क्या है, ट्वेंटी फाइव का square root हमारा क्या है फाइव एंड सिक्सटी फोर का square root हमारा क्या हो गया, एट हो गया। ओके, अब next is method of finding square root. तो हम मेथड्स यूज़ करते हैं अपने square root फाइंड करने के लिए। तो first method is prime fraction method and the second is division method. तो हमारे पास इसके लिए दो मेथड्स होती हैं। The first is prime fraction method. तो प्राइम फ्रैक्शन मेथड से हम कैसे करेंगे, this method is suitable for finding square root of small numbers. तो ये हमारे वैसे भी सूटेबल होती है किसके लिए, स्मॉल नंबर्स को फाइंड करने के लिए। जैसे हमने करना है क्या, square root फाइंड करना है हमने root forty one forty four का। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले क्या कर लेंगे इसके हम हम क्या कर लेंगे, इसके फैक्टर कर लेंगे। ओके, तो फैक्टर कैसे करेंगे, देखो हमारा क्या है वन फोर्टी फोर है तो हम इसे कर देंगे टू से, टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, सेवेंटी टू आ जाएगा। अब देखो सब हम सबसे पहले क्या करते हैं, जो सबसे छोटा हमारे पास डिजिट होता है जिससे ये डिवाइड होगा हम उसे यूज़ करेंगे। तो ये टू से हमारा सबसे छोटा है जो जिससे डिवाइड हो रहा है। ओके, तो ये सेवेंटी टू टाइम्स हो रहा है, टू टू सेवन जा फोर्टी, टू टू जा फोर। ओके, सो सेम हम यहाँ पे भी करेंगे, इसके लास्ट में टू है ना तो ये टू से डिविजिबल है तो करेंगे, फिर ये सिक्स है फिर डिविजिबल, फिर क्या है हमारे पास एटीन है फिर डिविजिबल, फिर नाइन आ गया तो ये किससे होगा थ्री से, तो कितने times three times and three से फिर थ्री वन टाइम। ओके, तो जब तक कि हमारे पास वन नहीं आ जाता। ओके, तो फिर हम क्या कर लेंगे, इसके पेयर बना लेंगे। इन पहले तो इसको रूट में हम इसके फैक्टर्स को लिखेंगे, फिर इनके पेयर बना लेंगे। देखो इसमें क्या है टू एंड टू, इसमें भी क्या है टू एंड टू, इसमें क्या है थ्री एंड थ्री। तो हम क्या करेंगे टू का स्क्वायर टू का स्क्वायर, यानी ये स्क्वायर में आ गए ना दोनों, ये two into two, two into two, three into two, three into three sorry. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री का स्क्वायर टू का स्क्वायर टू का स्क्वायर, तो स्क्वायर से हमारा रूट कैंसिल हो जाता है। ओके, तो हमारा इसमें कैंसिल हो गया तो क्या आ जाएगा two into two into three. Okay, तो ये क्या हो जाएगा टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व। ओके, सो यहाँ पे हमारा ऐसे हम क्या करेंगे अपने प्राइम फ्रैक्शन मेथड से, ये हमारी फ्रैक्शन मेथड है तो इससे हम सॉल्व करेंगे। एंड इसके बाद क्या है एग्जाम्पल दे रखे हैं, तो एग्जाम्पल में भी सेम ऐसी होगा। हमें क्या करना है टेन एटी नाइन का क्या करना है, अ, सबसे पहले फैक्टर कर देना है। ओके, तो इसका फ्रैक्शन करेंगे तो हमें क्या मिलेंगे eleven eleven into three three, तो इसका हम क्या कर देंगे मल्टीप्लाई कर देंगे। इसमें क्या है देखो इलेवन और इलेवन का पेयर और थ्री और थ्री का पेयर, तो इलेवन और थ्री यानी इलेवन का स्क्वायर और थ्री का स्क्वायर, तो स्क्वायर से स्क्वायर से रूट तो कैंसिल हो जाता है, तो that is eleven into three is equal to thirty three, तो इसका क्या आ जाएगा हमारा थर्टी थ्री। तो नेक्स्ट इज डिवीजन मेथड। तो डिवीजन मेथड क्या होती है, this method is suitable for finding square root of large numbers. तो हमारी जो ये वाली क्या होती है मेथड होती है, ये लार्ज नंबर्स को फाइंड करने के लिए होती है। तो यहाँ पे एग्जांपल क्या दे रखा है, इतने, इतना बड़ा नंबर दे रखा है, अब इसका कैसे करोगे आप, तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें डिवीजन मेथड यूज़ करनी पड़ेगी। तो देखो कैसे होती है डिवीजन मेथड। तो इसके लिए क्या दे रखा है हमें स्टेप्स दे रखे हैं, तो फर्स्ट में हम पढ़ लेते हैं। Make the pair of digit starting for unit digit. तो हमें क्या करना है, पेयर बना लेने हैं यूनिट डिजिट से स्टार्ट करके। तो यहाँ पे ये नहीं है हमारा नंबर, हमारा नंबर क्या है फिफ्टीन थर्टीन ट्वेंटी वन। तो हमें सबसे पहले इसको लिख लेना है। उसके बाद क्या करना है हमें यूनिट डिजिट, तो यूनिट डिजिट कहाँ होती है यहाँ पे, तो यहाँ से क्या करना है हमने पेयर बनाना है, तो टू टू के पेयर बना लिए, टू टू टू। सो ठीक है, फिर क्या कह रहा है think of a number whose square is just equal to और लेस देन फर्स्ट पेयर। तो हमें क्या करना है, जो हमारा फर्स्ट पेयर है यहाँ पे फिफ्टीन है हमारा फर्स्ट पेयर, तो इसके बारे में देखो, इस ये किसी का हमारा square root है, नहीं है, ये हमारा किसी का स्क्वायर है, तो हमें तो पता है कि इससे ये किसी का स्क्वायर नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इससे छोटा देखेंगे, इससे बड़ा नहीं होना चाहिए, इससे छोटा होना चाहिए। ओके, तो वो क्या है, हमें पता है कि थ्री थ्री जा नाइन होता है और फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन तो फिफ्टीन से बड़ा हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे, नाइन को करेंगे। ओके, तो हमने नाइन किया थ्री से, थ्री थ्री जा नाइन, तो थ्री टाइम्स गया और यहाँ पे क्या आ गया, नाइन आ गया, तो फिफ्टीन माइनस नाइन करेंगे तो रिमाइंडर को और नेक्स्ट वाले हमारे जो नेक्स्ट वाला पेयर है उसे लिख लेंगे। सेम एज यहाँ पे करेंगे, इससे इसके बराबर या इससे छोटा हम क्या लेंगे, कोई स्क्वायर लेंगे जो जिस जो हमें पता हो, ठीक है। तो हमने वो लिया, तो सेम एज हम यहाँ पे करेंगे और तब तक करेंगे जब तक कि हमारा क्या, जो हमारा रिमाइंडर है वो कितना नहीं आ जाए, ज़ीरो ना आ जाए। ओके, तो इसमें हमने किया, उसके बाद क्या है, तो जो हमारे पास इधर बचेगा ना वो क्या हो जाएगा हमारा, जो हमारा इधर पे आ जाएगा वो हमारा हो जाएगा इसका क्या, इसका हो जाएगा हमारा वो square root. ओके, ठीक है। सेम एज यहाँ पे एग्जाम्पल्स हैं, यहाँ पे भी एग्जाम्पल्स हैं और यहाँ पे कुछ हेल्पिंग टिप्स दे रखे हैं आपको। ओके, तो और इसके पीछे आपकी एक्सरसाइज होगी, प्रैक्टिस एक्सरसाइज है, तो ये सेम एज इन्हीं पे बेस्ड है। तो आप इस पे आपको पूछा जाएगा कि फ्रैक्शन मेथड से बताइए या इस या, या हमारे डिवीज़न मेथड से इनके square root निकालिए, तो आप इसको कर सकते हैं। और ये ट्राई your self, तो आप इसको घर पे भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे हिंट्स और सोल्यूशन एंड ये आंसर की भी दे रखी है। ओके, सो आप इसे अपने घर पे करेंगे। Thank you guys.